Hello everyone, this is AVNEESH DHARIWAL. I am in judicial service and uh, today's uh, topic is which coaching you should go for. बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि कौन सी coaching उन्हें ज्वाइन करनी चाहिए, should they join coaching और नॉट। पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है coaching को लेकर, you may have a look at it, but still मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ आपको इस बारे में। तो coaching हेल्प्स, क्योंकि coaching में you would go there, somebody else would be talking, you would be listening and you would be writing, तो उससे आसान हो जाता है आपको याद करना चीज़ों को और समझना। अगर आप बुक से पढ़ रहे हो तो वो थोड़ा सा जो है मुश्किल रहता है ज़्यादातर लोगों के लिए। Coaching में आप सुनते हो चीज़ों को और एक कंटिन्यूटी बनी रहती है, तो certainly coaching helps. But coaching में सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात ये है, join ए गुड coaching. बहुत सारी कोचिंग्स जो है, मतलब there is so much mushrooming of coachings कि बहुत ऑनलाइन coaching तो इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है दैट क्या बोलें उसे। बट रिमेंबर कि जो आपको पढ़ाने वाला है ना, उसका लेवल आ, आपसे बहुत ऊपर होना चाहिए, तभी आप जो है समझ सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, दिल्ली में अगर मैं कोचिंग्स की बात करूँ, I was a student of Rahul I S. Rahul sir के ही सबसे ज़्यादा स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं। राहुल सर जी सर जो है बहुत अच्छे टीचर हैं। I am not promoting anyone और any coaching institute, but Rahul sir is literally a wonderful teacher, one of the best teachers I have been taught by. बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत लाजवाब पढ़ाते हैं। I can personally you know guarantee it. तो राहुल आई ए एस के ही सबसे ज़्यादा सिलेक्शन भी होते हैं, तो you may join Rahul I A S. इसके अलावा देखो, मैंने किसी coaching और कोई coaching join नहीं की थी, बट अपने फ्रेंड से सुना है that ambition की जो coaching है it is also very good. तो अगर किसी वजह से जो है आप इसे भी ज्वाइन करना चाहते हैं, एम्बिशन ज्वाइन करना चाहते हैं, तो I think that would also work fine. इसके अलावा लखनऊ में from my friends review Amit sir हैं और टी आर सिंह सर हैं, तो दोनों both are good, very good teachers. तो अगर आप लखनऊ में हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। इसी ढंग से डिफरेंट सिटीज़ में एक दो एक दो coaching होती हैं जो अच्छी होती हैं, तो आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हो। बट ऑनलाइन coaching अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो एक बार क्रेडेंशियल ज़रूर देखना, क्रेडेंशियल्स ज़रूर देखना उस पर्सन के जो आपको पढ़ा रहा है। अगर कोई जुडिशियल ऑफिसर है तो एटलीस्ट आप you can trust that कुछ चीज़ें उसे आती होंगी, एटलीस्ट एग्ज़ाम की कुछ स्किल्स उसे आती होंगी, so he can tell you something about that. इसी ढंग से किसी का अच्छा खासा पाँच दस साल का एक्सपीरियंस है, तो again that person would be well versed with the examination pattern, with the concepts, वो आपको बता सकता है। लेकिन a person who has been graduated just two three years ago और वो coaching स्टार्ट कर रहा है, तो he may be very good, I am not saying कि एक ग्रेजुएट नहीं पढ़ा सकता, he may be wonderful, but credibility क्या है उस चीज़ की, how do you know? जो तैयारी करने वाले लोग हैं, you would feel, आपसे कुछ भी बताया जाए, अगर कोई थोड़े से अच्छे ढंग से कुछ भी कोई बता रहा है, you would feel wonderful कि wow it's great, until you actually get to know that it was right और रॉन्ग। आपको नहीं पता होती हैं कॉन्सेप्चुअल चीज़ें, क्योंकि आप अपने लर्निंग फेज में हो। वो लेवल आने में अभी कई साल लग जाएँगे when you can tell कि हाँ ये अच्छी coaching है या ख़राब coaching है। या तो आपने पहले कहीं एक अच्छी coaching ली हो, जैसे कि राहुल साइस के जो स्टूडेंट हैं वो देख लेंगे दूसरी coaching को और वो डिसाइड कर सकते हैं कि कितना अच्छा टीचर है कि कितना अच्छा टीचर नहीं है। बट जिन लोगों ने जो फ्रेशर्स हैं ना, वो डिसाइड नहीं कर पाते, वो उन्हें कोई भी टीचर दे दो, they would feel wow. तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, coaching अगर ज्वाइन कर रहे हैं आप तो अच्छी coaching join करें। जिस ढंग से आप खाना खाते हो, good food is good for health, bad food is bad for health. उसी ढंग से किताबें और coaching की भी यही बात है, अच्छी coaching लोगे तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपकी बेटर होगी, आपकी स्किल्स इंप्रूव होंगी। उसी ढंग से एक पर्सन जो who is not good at it, जो अच्छा नहीं है, जिसे ज़्यादा जानकारी नहीं है coaching की, जिसकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी बहुत अच्छी नहीं है, अगर आप उससे coaching लेते हो, पढ़ते हो, तो आप you won't grow, आपकी स्किल्स इंप्रूव नहीं होंगी, कहीं ना कहीं आपको नुकसान पहुंचेगा उस चीज़ से। एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चंस आप अगर, अ, गलत करके आओगे then it would be harmful for you. तो बहुत ध्यान से coaching को चूज़ करो। अगर कोई बहुत रेप्यूटेड है, जैसे कि राहुल सर बहुत रेप्यूटेड है, तो there is a reason behind it. बीस साल से वो पढ़ा रहे हैं Rahul sir, and is a wonderful scholar. जो स्टूडेंट्स वगैरह उनका सब्जेक्ट आप पढ़ो तो you would feel wow क्या लेवल है। जो स्टूडेंट्स भी इंटरेस्टिंग लगता है उनका, तो वो इतना अच्छा पढ़ाते हैं। तो मैं तो कहूँगा भाई ठीक है, राहुल सर साहब you may join, because I think उसी के सबसे ज़्यादा सिलेक्शन होते हैं, बाकी से काफ़ी ऊपर है। और राहुल सर पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छे टीचर हैं। बाकी टीचर्स जो हैं नए टीचर हैं हालाँकि, और I don't know most of them, but again Rahul sir जिसे भी रखेंगे तो एक मिनिमम लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन और के साथ ही वो बंदा होगा वहाँ पर, तो you need not to worry about that thing. तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना, जस्ट because कोई नई कोई coaching है ऑनलाइन और इनएक्सपीरियंस बंदा पढ़ा रहा है, लेकिन he is taking just ten thousand, fifteen thousand, twenty thousand, सिर्फ इसलिए ज्वाइन मत करना क्योंकि वो पैसा जो है it may go to gutter, not necessarily but it may go to gutter because that person may not know anything.
तो अपने कैरियर के साथ रिस्क मत लेना। जुडिशल सर्विस ऐसी सर्विस है जिसमें जितनी कम उम्र में आ जाओगे ना, उतने ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे। It is true for any service but specially judicial service. तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। बाकी coaching join कर लो, coaching के नोट से हेल्प मिलती है। और अगर फिर भी आप किसी वजह से ज्वाइन नहीं कर सकते हो तो आप नोट्स वगैरह अगर अरेंज कर सकते हो तो, तो ज्वाइन करना वुड बी मच बेटर। बाकी कोई क्वेश्चन हो तो you may write in comment. Thank you.